Hello friends, welcome on YouTube channel Biology Village. And guys, now we are going to discuss third important set of multiple choice questions जो कि Ergot ALKALOIDS जिसे हम बोलते हैं गाइस Claviceps purpurea एक फंगस होता है जो specially grain crop rye and wheat में एक डिजीज़ काज करता है जिसे हम बोलते हैं Ergot डिजीज़। कई सारी उसकी स्पीसीज होती हैं और कई सारे ग्रेन्स पे डिजीज़ कॉज करती है जिसे हम बोलते हैं Ergot डिजीज़। इस तरीके के आप फिगर देख सकते हैं, ये राई के सीड्स जो होते हैं सीड हेड उस पर पार्टिकुलर अटैक करता है और इस बीमारी डिजीज़ को बोलते हैं Ergot, और ये होता है fungus Claviceps purpurea. This is the fruiting bodies of the and now you are also seen that it is a pots where you seen the ergot on rye. Rye guys होता है जिसे BOTANY में बोलते हैं सिकेल सीरियल। तो इस पर्टिकुलर जो डिजीज होती है Ergot, इसे हम बोलते हैं Saint Anthony fires and holy fires. और this is जो हम क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं 20, ये तीसरा सेट है मेरा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का on this topic ergot disease. तो इसमें पर्टिकुलर Ergot डिजीज़ में हम बात करते हैं Ergot डिजीज़ या Ergot ALKALOIDS. Alkaloid कहाँ तक आते गाइस? जो फंगस होता है Claviceps purpurea, it is a ascomycetes group का फंजाई है और ये अपनी जो फ्रूटिंग बॉडीज बनाता है जिसे हम बोलते हैं गाइस, दो नाम दिए जाते हैं क्रेस्टोथिसियम एंड एपोथिसियम। उसके बाद एक नई बॉडी बनती है जिसे हम बोलते हैं स्क्लोरोसियम। स्क्लोरोसियम जो होता है is a source of different kinds of alkaloids, useful for different kinds of medicine and we are helpful in the treatment of different kind of disease in human beings and animals also. तो गाइस जो ALKALOIDS मिलते हैं उनकी क्या इंपॉर्टेंस है ह्यूमन फिजियोलॉजी में, उन पे बेस्ड, उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब इसके बाद एक नया क्वेश्चन क्रिएट होता है कि सेम ALKALOIDS जो Ergot ALKALOIDS होते हैं जो फंजाई प्रोड्यूस करती है, वैसे ALKALOIDS एक दूसरा endophytic फंगस होता है गाइस, और एक दूसरा प्लांट कह सकते हैं उसे ग्रास होती है, ये फंगस इसके अंदर रहता है जिसे बोलते हैं endophytic नेचर। और ये फंगस इस पर्टिकुलर ग्रास पे भी जाके वही ALKALOID सिक्रीट करता है जो कि Claviceps purpurea आपका राई या वीट पे इन्फेक्शन के बाद प्रोड्यूस करता है। अब हम देखते हैं, जैसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको क्लियर हो जाएगा, इस बस थोड़ा सा कंसंट्रेशन रखें इस टॉपिक पे। Fescue toxicosis टास toxicosis is caused by the consumption of fescue infested by the fungal endophyte. देखिए गाइस, बहुत सिंपल सी बात है, fescue जो है उस ग्रास का नाम है जिसकी हम बात कर रहे हैं fescue, और fescue टॉक्सिकोसिस का मतलब है कि उस पार्टिकुलर ग्रास पे जो पैथोजेनेसिस हुई है, जो कंडीशंस क्रिएट हुई है, उसके लिए टर्म दिया गया है fescue toxicosis caused by the consumption of fescue.
इन्फेस्टेड, इन्फेस्टेड मतलब infected by the fungal endophyte, मतलब fescue toxicosis is caused by the consumption of fescue infested by the fungal endophyte. मतलब कौन सा फंगल होता है जो कि fescue नाम की ग्रास में, मतलब घास में डिजीज काज करता है, उस पूरी डिजीज कंडीशन को हम बोलते हैं fescue टॉक्सिकोसिस। तो कुछ फंगस के नाम दिए गए हैं यहाँ पे, उनमें से हमें ये बताना है कौन सा फंगस रिस्पॉन्सिबल है फॉर द fescue टॉक्सिकोसिस के लिए गाइस। तो करेक्ट आंसर है इसका फेस्टुका अरुंडिनेसिया। ये फंगस होता है जो इंडोफाइटिक फंगस, मतलब प्लांट की लीफ, उसके फ्लावर्स, उसके स्टेम के अंदर, उसके सेल्स में इंटर कर जाता है और पूरा अपने लाइफ साइकिल का एक पर्टिकुलर पार्ट को वहाँ पे कंप्लीट करता है। और उस ग्रास जिसे हम fescue बोलते हैं गाइस, उसमें एक डिजीज़ कॉज करता है और जिसे हम क्या बोलते हैं, fescue टॉक्सिकोसिस। तो आप ध्यान रखना इसका नाम फेस्टुका अरुंडिनेसिया नाम का एक फंगस होता है। और ये भी फंगस Ergot ALKALOIDS का फॉर्मेशन करता है या सिक्रेशन करता है। Question number second, sclerenchyma is, sclerenchyma जैसे हमने देखा है कि Claviceps purpurea, जिसे हम Ergot फंगस बोलते हैं, और जो डिजीज काज करता है उसे हम Ergot बोलते हैं गाइस। तो ALKALOIDS के अलावा कुछ दूसरे केमिकल्स भी फंगस प्रोड्यूस करता है। तो स्क्लेरेथ्रिन सेम वही कंडीशन है कि इट इज ए रेड या फिर वॉयलेट कलर का पिगमेंट होता है जो कि Claviceps purpurea में पाया जाता है, जिसे हम Ergot फंजाई बोलते हैं। सिंपल सी बात है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्क्लेरेथ्रिन ALKALOIDS के अलावा, ALKALOIDS तो बहुत सारे ALKALOIDS हैं, amine alkaloids, amino acid alkaloids, इनके अलावा उसमें एक रेड या फिर वॉयलेट कलर का पिगमेंट होता है जिसे हम बोलते हैं स्क्लेरेथ्रिन। तो आपका करेक्ट आंसर गाइस होता है ए। कहाँ पे? Claviceps purpurea में ही ALKALOIDS के अलावा दूसरा जो पिगमेंट होता है उसका नाम है स्क्लेरेथ्रिन। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हम बात करते हैं, lysergic acid has sedative properties. Sedative का मतलब जैसे हमें निंद्रा आती है, and effects on A N S, मतलब ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम पे भी अटैक करता है। अब देखिए यहाँ पे मैंने इनडायरेक्ट बोला, लाइसर्जिक एसिड जो होता है जिसे हम सिंपल बोल सकते हैं एल एस डी। लाइसर्जिक एसिड का एक सिंथेटिक फॉर्म्स होता है जिसे हम बोलते हैं L S D, very important drug या वेरी इंपॉर्टेंट ALKALOIDS. तो एक सिंपल सी बात है, सेडेटिव प्रॉपर्टी तो रखता है, इसके अलावा it also affect on the autonomic nervous system. तो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम पे जो इसके इफेक्ट्स होते हैं वो हमें किस फॉर्म में दिखाई देते हैं, तो इसमें पहला पॉइंट है हाइपर साल्वेशन, दूसरा होता है एमिसिस, तीसरा डिजीनेस और चौथा diarrhoea and E all of the above. तो ये सभी जो फीचर्स हैं गाइस, ये आफ्टर टेकन दी एलएसडी हमारी बॉडी में अपीयर्स होते हैं कि हाइपर साल्वेशन होता है, मतलब बहुत ज़्यादा राल टपकना जिसे बोलते हैं। एक कंडीशन होती है एमिसिस, दूसरी कंडीशन होती है डिजीनेस जिसे हम बोलते हैं सिर का चकराना, और डायरिया आप लोग जानते हैं। तो ये सभी कंडीशंस अपीयर होती हैं।
एक कंडीशंस का ही एक्सप्लेनेशन मांगा है क्वेश्चन नंबर फोर में। Agalactia, agalactia is defined as, it's guys ये कुछ नहीं, सिंपल सा एक कंडीशन है जो इस टाइप के अल्कलॉइड्स जो प्लांट में बनते हैं। कैसे बनते हैं? ये फंगस जो प्लांट को जब अफेक्ट करता है तो उसके अंदर अपनी पूरी रिप्रोडक्शन की साइकिल जिसे हम बोलते हैं फ्रूटिंग बॉडीज डेवलप करता है, अपना पूरा नेटवर्क जिसे बोलते हैं माइसीलियम डेवलप करता है। अब चूँकि वो दैट इज ए प्लांट, अब प्लांट को जब कोई एनिमल जो हर्बीवोरस एनिमल्स होते हैं वो फीड कर लेते हैं, या फिर एज ए वेजिटेबल्स है तो उसे ह्यूमन बींग्स फीड कर लेता है as a form of vegetables, और या किसी भी तरीके से ये जो माइसीलियम होता है, जो फंगस बॉडी होता है, enter in the body of the human beings, या फिर हमारे जो कैटल्स होते हैं, जो हमारे हर्बीवोरस एनिमल्स होते हैं, उनकी बॉडी में पहुंच जाता है। उसके बाद उनकी बॉडी में जो अल्कलॉइड्स हैं वो क्या इम्पैक्ट करते हैं, क्या इफेक्ट करते हैं, उनकी बात करेंगे। जैसे कि जो टर्म है ए गैलेक्टिया, उसका मतलब क्या होता है गाइस, इट डिफाइंड एज एक कंडीशन होती है, ये तो पता लग गया एलेक्टिया कब होगा। अब इसका मीनिंग क्या है गाइस, फेलियर टू रिप्रोड्यूस, मतलब जो एनिमल्स होंगे उनमें रिप्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, फेलियर रिप्रोडक्शन में फेलियर हो जाएंगे। या सेकंड पॉइंट है failure to lactate enough milk, मतलब उनमें मिल्क का जो अमाउंट है जब वो अपना लैक्टेशन करेंगे, जब अपने चाइल्ड बर्थ होगी उसके बाद जो लैक्टेशन का टाइम होता है, लैक्टेशन का जो अमाउंट होता है मिल्क का, वो मतलब उतना ज़्यादा पर्याप्त नहीं होगा कि जिससे उनके जो न्यू बॉर्न बेबीज़ हैं वो पल सके। तीसरा है failure to give birth of matured bunch, matured bunch के जो उनके बच्चे होंगे, मतलब जो ऑफस्प्रिंग्स को जन्म देंगे वो इमैच्योर होंगे, मतलब मैच्योर्ड बंच को मतलब जन्म देने में वो कैपेबल हो जाएंगे, फेलियर हो जाएंगे, या फिर अनेबल टू वॉक स्ट्रेट, वो सीधे चल नहीं पाएंगे। तो गाइस जो टर्म होता है ए गैलेक्टेसिया का मतलब होता है failure to lactate enough milk, मतलब वो चाइल्ड बर्थ उनमें होगी बट वो एनफ मिल्क का फॉर्मेशन करने में अनेबल होंगे। और ए गैलेक्टेसिया कब क्रिएट होती है, जब जो ये ergot alkaloids enter in the physiology of the animals including human beings. तो इसका टर्म का मीनिंग है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हम बात करते हैं पोस्टपार्टम या postpartum dysgalactia syndrome is known as. एक डिजीज है, ये भी वही डिजीज होती है जब ये alkaloids human physiology, human body, animal की बॉडी में पहुंचते हैं तो एक डिजीज, एक बीमारी होती है जिसे बोलते हैं पोस्टपार्टम या पोस्टपार्टम डिसगैलेक्टीसिया सिंड्रोम का मतलब है जो होता है नॉट ए पर्टिकुलर सिस्टम, एक group of symptoms of diseases, मतलब एक बहुत सारी डिजीज के सिम्टम्स अपीयर होते हैं तब उसे हम सिंड्रोम बोलते हैं। तो ये जो पोस्टपार्टम डिसगैलेक्टीसिया सिंड्रोम का दूसरा कॉमनली इसे हम क्या बोलते हैं, इसमें कौन कौन से फीचर्स अपीयर होते हैं, तो गैलेक्टीसिया तो आप समझ सके हैं कि जो एनिमल्स है वो अनेबल टू लैक्टेट या प्रोड्यूस एनफ मिल्क, जिससे उसके जो ऑफस्प्रिंग्स हैं वो पूरी तरीके से अपने मदर के मिल्क पर डिपेंडेंट हैं और वो उतना एनफ मिल्क का फॉर्मेशन करने में अनेबल हो जाती है। एक तो जिस सिंड्रोम होगा कि वो जो एनिमल्स है वो पर्याप्त मात्रा में मिल्क का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा। दूसरा है मेट्राइटिस। मेट्राइटिस का जो होता है जो उसका यूट्रस होता है उसमें इन्फ्लामेशन, सूजन आ जाती है। और दूसरा एक है मैस्टिटिस। मैस्टिटिस क्या कह सकते हैं, उनके जो रियल में जो मेमोरी ग्लैंड्स होती हैं वो भी सोल्ड हो जाती हैं। तो ये तीनों जो बीमारियां होती हैं इन्हें पर्टिकुलर एक टर्म दिया गया है पोस्टपार्टम डिसगैलेक्टेसिया। पोस्टपार्टम आप समझ सकते हो कि चाइल्ड बर्थ के बाद की जो कंडीशंस होती है उसमें क्या होगा, उनके जो मेमोरी ग्लैंड्स होंगी उन पर स्वेलिंग आ जाएगी और उनका जो गर्भाशय होगा, यूट्रस होगा, उसमें भी स्वेलिंग आ जाएगी और गैलेक्टेसिया की वो मिल्क का पूरी तरीके से मतलब फुल फार्म जो है मिल्क की प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। तो तीनों करेक्टर्स को अपेयर होने के बाद जो एक पूरा कंप्लीट डिजीज करेक्टर्स को मिला के हमने बोला है पोस्टपार्टम डिसगैलेक्टेसिया सिंड्रोम। और ये कब होता है गाइस, जो हमारी बॉडी में जो Ergot जो ALKALOIDS हैं, ये सिंपल सा कह सकते हैं कि जो plant affected by the Claviceps purpurea या फिर जो हम फंगस की बात कर रहे हैं वो फंगस उसको अफेक्ट कर दे ग्रास को, और वो ग्रास हमारा जो पालतू एनिमल होते हैं, जो हमारे कैटल्स होते हैं, जो हमारे बुफेलोज काउ वगैरह होते हैं, वो फीड कर जाए तो उनकी बॉडी में तीन तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी। जैसे कि हमने बताया कि अगर Claviceps purpurea जो फंगस है जिसे हम Ergot फंगस बोलते हैं, it affect on the rye, it affect on the wheat. तो वीट या राई को जब हम फीड कर लेते हैं through the form of the roti, through the form of the bread, through form of different kinds of the item that prepare from the rye and wheat, तो जो हमारी बॉडी में जब ALKALOID पहुंचते हैं तो हमारी बॉडी में बहुत सारी चीज़ें अपीयर हो जाती है। पर ह्यूमन फीमेल की अगर हम बात करें तो उसमें अर्ली टाइम इमेच्योर एबॉर्शन हो जाता है और बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो इस कंप्लीट टर्म्स को नाम दिया गया है पोस्टपार्टम गैलेक्टिया सिंड्रोम। तो गाइस करेक्ट आंसर था आपका फर्स्ट इसमें। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम बात करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब ये टॉपिक आपको समझने में थोड़ा सा आसानी होगी। यहाँ पे पिक्चर हमारा जो सेकंड सेट है एमसीक्यू का उसे देखें, उसमें हमने कंप्लीट पिक्चर देखा, या फिर थ्योरी का लेक्चर आप देखें जो इस टॉपिक पे एर्गोटिज्म पे मैंने बनाया, उसमें कंप्लीट दोनों जो fescue grass है और जो हमारा endophytic फंगस है, इन दोनों का पिक्चर दिखाया किस तरीके से endophytic जो फंगस है वो fescue grass के अंदर अपनी ग्रोथ कर रहा है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का यहाँ पे आता है कि द फार्मर नेम, मतलब जो पहले नेम था, former name of fescue grass, fescue grass जो कि होस्ट है यहाँ पे देखिए, वहाँ पर जो राई थी यहाँ पे क्या है, fescue grass है। वहाँ पे Claviceps purpurea था तो यहाँ पे endophytic फंगस, ठीक है। ये दूसरा टर्म्स है, मगर जिनका प्रोडक्शन है कि Ergot alkaloid ये भी प्रोड्यूस करेंगे और Ergot alkaloid वहाँ भी प्रोड्यूस होगी जहाँ पे Claviceps purpurea अफेक्ट करेगा राई को। तो यहाँ पे बात कर रहा है the former name of the fescue grass, fescue grass का पुराना नाम क्या है। पहला अब क्या है, जो प्रेजेंट नेम है वो है लोलियम अरंडिनेसियम, ये तो इसका प्रेजेंट नेम है fescue grass का। पूछ क्या रहा है क्वेश्चन में, फार्मर नेम, पहले इसे क्या बोलते थे। Where an endophytic fungus lives and produce ergot alkaloids like ergovaline is. तो सिंपल सी बात है, इसमें एक चीज़ को उन्हें छुपा रखा है, केवल एक क्वेश्चन पूछा है कि जो fescue grass है जिसका प्रेजेंट नेम लोलियम एरेंडिनेसियम है, इसे पहले क्या कहा जाता था। तो गाइस इसे पहले कहा जाता था फेस्ट्यूसा एरेंडिनेसिया, फेस्ट्यूसा एरेंडिनेसिया बोला जाता था। आज इसे बोलते हैं लोलियम एरेंडिनेसियम। इतना सा क्वेश्चन है गाइस, करेक्ट आंसर आपका ए।
क्वेश्चन नंबर सेवन में हम बात करते हैं guys, major toxic principles. Principle का मतलब कौन से अल्कलॉइड्स बनेंगे। Major toxic alkaloids responsible for the condition fescue toxicosis. पहला जो क्वेश्चन हमारा था गाइस उसी के बारे में बात कर रहे हैं कि जो मेजर टॉक्सिन्स हैं, जो मेजर अल्कलॉइड्स हैं responsible for the create the condition fescue toxicosis caused by the ergot alkaloid या ergot टॉक्सिन या, या fungal toxin secreted in the fescue grass by the fungal endosymbiont. Fungal endosymbiont का क्या नाम है गाइस? न्यू टाइफोडियम सोइनोफियालम, ये आपका है फंगस। और आपका जो ग्रास है वो क्या है गाइस? fescue grass, या हमने बताया आपको fescue. अब ये जो फंगस होता है ये fescue grass में एक डिजीज काज करता है जिसका नाम क्या है? fescue टॉक्सिकोसिस। अब ये बोला कि ये फंगस जब ये डिजीज़ ये fescue grass को में अटैक करता है और एक कंडीशन क्रिएट कर देता है, एक डिजीज़ काज कर देता है जिसका नाम है fescue टॉक्सिकोसिस। तो पार्टिकुलर यहाँ पे ये पूछा गया ये जो फंगस होता है ये कौन सा अल्कलॉइड सिक्रीट करता है जिससे ये डिजीज़ क्रिएट होती है। इसमें ऑप्शन में दिए हैं अर्गोबालाइन, आप जानते होंगे अर्गोबालाइन जो है एक अमाइनो एसिड टाइप का अल्कलॉइड्स है, और दूसरा है अर्गोपेप्टाइन, सी में कह रहा है बोथ और डी में कह रहा है एल एस डी या डी एच ई। आपने देखा होगा ये दोनों जो अल्कलॉइड है एल एस डी और डी एच ई ये अमाइन टाइप के हैं। दो टाइप के अल्कलॉइड होते हैं, अमाइनो एसिड टाइप के और एक अमाइन टाइप के। ये जो डी एल एस डी और डी एच ई हैं एक अमाइन टाइप के हैं, जबकि अर्गोबाइलाइन एंड अर्गोपेप्टाइन ये जो अल्कलॉइड्स हैं गाइज ये आपके अमाइनो एसिड टाइप के अल्कलॉइड्स हैं। बट हम यहाँ पे ये बात करने जा रहे हैं कि जो आपका एंडोसिम्बायोंट फंगस है जिसे हम बोलते हैं न्यू टाइफोडियम कोइनोफियलम, ये प्रोड्यूस करता है ergobaline and ergopeptine. These alkaloids are responsible to create the conditions of disease which is known as fescue toxicosis. तो गाइस करेक्ट आंसर आप क्या है? सी। क्वेश्चन नंबर एट में हम बात करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस, इसका अपोजिट क्वेश्चन है। देखिए कुछ ट्रू फॉल्स स्टेटमेंट है। In which are the following is true about the ergot alkaloids produce as a result of endosymbiosis between the fescue grass and fungus. अब आपको क्लियर हो गया कि fescue grass है और फंगस है एक, ये दोनों जब आपस में मिलते हैं तो अल्कलॉइड का फॉर्मेशन करते हैं। फंगस fescue grass के अंदर पूरा अपना माइसीलियम डेवलप करता है, as a result of mycelium development उसमें डिफरेंट टाइप की अल्कलॉइड का प्रोडक्शन करता है। कहने का मतलब है पैथोजेनेसिस क्रिएट करता है, इस ग्रास के अंदर एक बीमारी क्रिएट कर देता है जिसे हम बोलते हैं fescue टॉक्सिकोसिस। अब इस पूरे सिस्टम के रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, हम उनके बारे में बात करना है, उन अल्कलॉइड्स के बारे में बात करना है कि कह रहा है कि in which the following is true about the ergot alkaloids. उन Ergot alkaloid के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं, उनमें से ट्रू स्टेटमेंट आपको बताना है। Produce as a result of endosymbiosis between the fescue grass and fungus. जो fescue grass और एक फंगस के बीच एंडोसिम्बायोसिस नाम की प्रोसेस होती है और Ergot का Ergot alkaloid का फॉर्मेशन होता है। इन अल्कलॉइड के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं। पहला स्टेटमेंट है guys, sheep and goat appear to be less sensitive to the toxic alkaloid than cow. मतलब जो हिंदी में बोलें भेड़ और जो बकरी है वो कम सेंसिटिव है, मतलब लेस इफेक्टिव है as compare to cow. Cow ज़्यादा इफेक्टिव है क्योंकि ये बड़ा एनिमल है। दूसरा पॉइंट है कि ergoline and ergopeptine alkaloids are major toxic principle responsible for the condition of fescue toxicosis. Guys बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट, पहला भी सही है और दूसरा भी सही है कि अर्गोलाइन और अर्गोपेप्टाइन ये अल्कलॉइड बनते हैं और जो क्रिएट करते हैं कंडीशन जिसे हम बोलते हैं fescue टॉक्सिकोसिस। तीसरा स्टेटमेंट है the specific test for ergot ergot alkaloid is Van Urech test. Right, ये भी बिल्कुल सही है। जो हमारे Ergot alkaloids हैं इन्हें हम वान यूरेक टेस्ट के थ्रू स्पेसिफाई करते हैं। तो पहला स्टेटमेंट मतलब ए बी एंड सी सभी करेक्ट हैं गाइस, तो करेक्ट आंसर आपका होता है डी। क्वेश्चन नंबर नाइन में हम बात करते हैं the present tall endosymbiont endophyte. देखो fescue endophyte का मतलब गाइस होता है कि जो पैथोजेंस है, endophyte का मतलब जो endophyte रह रहा है, मतलब उसके अंदर जो एनिमल रह रहा है। fescue endophyte का मतलब fescue grass है, endophyte का मतलब फंगस। fescue endophyte का मतलब कंप्लीटली एक एनिमल, मतलब एनिमल सॉरी फंगस से हो रहा है कि फंगस जो पैथोजेंस है हमारा वो कहाँ पे एंट्री कर जाता है, fescue grass में, तो उसे हम क्या बोलते हैं, fescue endophyte. The present tall fescue endophyte, देखिए यहाँ पे फंगस का नाम दिया हुआ है न्यू टाइफोडियम कोइनोफियालम, ठीक है, ये इसका प्रेजेंट नेम है। दी फार्मर नेम इज, देखिए पहले भी क्वेश्चन करा था तो ग्रास का नाम पूछा था, ग्रास का नाम भी अब बदल चुका है और जो फंगस उसे इन्फेक्ट करता है उसका नाम भी अब बदल चुका है, ठीक है। जो नाम हमने लिखे हैं बुक में, जो हमारे स्टेट इसमें लेक्चर में, वो न्यू नेम है, इन्हें पहले किसी दूसरे नाम से जाना जाता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, the present tall fescue endophyte, ये केवल फंगस का नाम है जिसका प्रेजेंट नाम है new Typhodium coenophialum. Its former name, इसका पुराना नाम क्या है? इसका गज पुराना नाम है फेस्ट्यूका अरेंडिनेसिया, इसका पुराना नाम है ये, ये फंगस का नाम है। क्वेश्चन नंबर टेन में बात करते हैं the endophytic fungus Neotyphodium coenophialum, ये फंगस का नाम है जो endophytic से जो कहाँ रहता है, inside the cells of the grass. Grass का क्या नाम है, Lolium arundinaceum, and produce the ergot alkaloids like ergovaline and ergopeptine. This association is, देखिएगा इस क्वेश्चन में आपको बिल्कुल पूरी कंप्लीट टास्क जो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ वो समझ में आ गई है आपको कि endophytic फंगस है और एक ग्रास है जिसे हम बोलते हैं लोलियम अरेंडिनेसियम, और endophytic फंगस कौन सा है, न्यू टाइफीमोडियम कोइनोवैलियम। ये फंगस इस ग्रास के अंदर रहता है। As a result of that बहुत सारे अल्कलॉइड्स प्रोड्यूस करता है, वो अल्कलॉइड जो होते हैं उस प्लांट में, उस ग्रास में डिजीज काज करते हैं जिसे हम बोलते हैं fescue टॉक्सिकोसिस। अब यहाँ पे बात आती है कि जो ये एसोसिएशन है between the grass and the पैथोजेंस या बिटवीन द फंगस. ग्रास और फंगस के बीच जो एसोसिएशन है वो क्या है? कॉमनसलिज्म में कि एक को फ़ायदा हो रहा है, एक को नुकसान हो रहा है, या किसी को कुछ फ़ायदा नुकसान नहीं हो रहा। सिम्बायोसिस है कि दोनों को एक दूसरे से फ़ायदा हो रहा है, या पैरासिटिज्म है केवल एक को फ़ायदा हो रहा है दूसरा उसके ऊपर डिजीज काज कर रहा है, एज ए टाइम एक उसका एक टाइम डेथ हो जाएगी। और हाइड्रोसिस, देखिए हाइड्रोसिस तो टर्म ही यहाँ पे यूज नहीं हो सकता है क्योंकि एसोसिएशन का नाम ही हाइड्रोसिस यहाँ पे नहीं है। आपका पैरासिटिज्म, सिम्बायोसिस, कॉमनसलिज्म एक टाइप के रिलेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, बट यहाँ पे जो रिलेशन है endophytic फंगस और ग्रास के बीच में गाइस वो है सिम्बायोसिस। इसमें ऑलरेडी आंसर दिया, देखिए endophytic फंगस इसमें नहीं दिया, endophytic, endophytic inside the plant के अंदर रह रहा है और इससे फंगस को भी फायदा है क्योंकि फंगस को तो फायदा सिंपल सा है कि फंगस को क्या मिलता है, वहाँ से फूड मिलता है, और उस ग्रास को कोई भी फीड नहीं करेगा क्योंकि ग्रास में ये टॉक्सिक अल्कलॉइड का प्रोडक्शन करता है। तो इस एसोसिएशन का नाम है guys symbiosis. Very important question. Question number 11 में बात करते हैं एन endophyte, जिसे हम बोलते हैं एंडोसिम्बायोंट, क्योंकि endophyte जो होता है प्लांट के अंदर रहता है, तो मोस्ट ऑफ द केसेस में जो यहाँ पे बात करी जाए वो एंडोसिम्बायोंट है, मतलब अंदर रहने के बाद भी दोनों एक दूसरे के लिए फ़ायदेमंद है। और फिर सामान्यतया जो एंडोसिम्बायोंट होते हैं, endophyte जो होता है वो क्या होता है, फंगस होता है, बैक्टीरिया होता है, दोनों होते हैं या फिर एल्गी होता है। That lives within a plant for at least part of its life cycle without causing apparent disease. मतलब वो अपनी लाइफ साइकिल का एक छोटा सा पार्ट या एक कोई पार्ट उस पर्टिकुलर प्लांट के अंदर गुजारता है और इसके बदले में उसमें कोई भी डिजीज़, अपरेंट डिजीज़ का मतलब कोई क्लियर कट डिजीज़ जो अपीयर हो जाए मार्फोलॉजिकली, वो ऐसा नहीं करता है। तो जो इंडोसिम्बायोंट होता है, जो endophyte होता है, वो सामान्यतया क्या होता है, फंगस होता है या बैक्टीरिया होता है या दोनों होते हैं या फिर एल्गी होता है गाइस। तो करेक्ट आंसर गाइस है यहाँ सी, ये या इंडोसिम्बायोंट नॉर्मली फंगस होता है या फिर बैक्टीरिया हो सकता है, एल्गी कभी भी इंडोसिम्बायोंट नहीं होता है। सिंपल सी बात है, फंगस से बैक्टीरिया इंडोसिम्बायोंट या endophyte का काम करते हैं, तो करेक्ट आंसर सी। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस, काफ़ी सिग्निफिकेंट क्वेश्चन। केनटुकी 31 गाइस ये कल्टीवर का नाम है, जैसे आपने सुना होगा टमाटर के कल्टीवर होते हैं, मेज़ के कल्टीवर होता है, सनफ्लावर कल्टीवर होते हैं। इसी तरीके से केनटुकी 31 जो है कल्टीवर है, belong to which of the following crop plant. तो सिंपल से बताना है किस क्रॉप प्लांट का, किस क्रॉप का ये कल्टीवर है। ये ओट का है जिसे हम जौ बोलते हैं, चिकपी चना का है, या फिर fescue जो हम अभी बात कर रहे हैं, जो ग्रास होती है जो लान वगैरह में लगाई जाती है। आप मेरा थ्योरी का लेक्चर देखें, मैंने वहाँ पे इसका पूरा पिक्चर लगाया। दूसरा किस तरीके से फंगस इस ग्रास को अफेक्ट करता है उसका पूरा ग्रोथ को दिखाया है। और डी में कह रहा है शुगर जिसे हम चुकंदर कहते हैं, बीटा वल्गेरिस कहते हैं गाइस। तो केंटुकी 31 जो कल्टीवर है गाइस वो एक ग्रास का कल्टीवर है जिसे हम बोलते हैं fescue, और उसका बॉटनिकल नेम होता है फेस्ट्यूका अरंडिनेसिया।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन में गाइस हम बात करते हैं, काफ़ी सिंपल और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। What is true about the fungus. Fungus का नाम क्या है? Neotyphodium coenophialum, an endosymbiotic organism in the fescue grass and produce toxins like ergovaline and ergopeptine. बहुत ही सिंपल पूरा टॉपिक ही, पूरे सभी क्वेश्चन हमारे उसी एसोसिएशन पे डिपेंड है, जिसमें हम ये बता रहे हैं कि एक फंगस होता है जिसका नाम न्यूटाइफिडियम कोइनोफाइलियम है और एक ग्रास होती है जिसे हम fescue grass बोलते हैं। फंगस ग्रास के अंदर रहता है और फिजियोलॉजिकली वहाँ पे अपनी ग्रोथ करता है, अपने माइसीलियम को डेवलप करता है। As a result of that अपनी पैथोजेनेसिस के लिए बहुत सारे अल्कलॉइड का फॉर्मेशन करता है, जिन अल्कलॉइड में आपका अर्गोबाइलाइन एंड एर्गोपेप्टाइन इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो बात करी गई है वो फंगस के बारे में बात करी, फंगस के नेचर के बारे में बात करी। कुछ ऑप्शन है फंगस के बारे में कि फंगस जो होता है वो सीड बॉर्न होता है, इंटरसेलुलर होता है, सिस्टमेटिक फंगस होता है और resides in the leaf, seed and flower of the grass या फिर ऑल ऑफ द एबव गाइस। तो ये सभी बातें सही है। जो फंगस होता है वो सीड बॉर्न भी होता है, सीड में ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, इसका मतलब सीड बॉर्न होता है। इंटरसेलुलर होता है मतलब इसकी ग्रोथ सेल के अंदर होती है, और सिस्टमेटिक मतलब ये बहुत सिस्टमेटिक मूव करता है, मतलब पहले लीफ में रहता है, फिर उसकी सीड में, फिर फ्लावर में, मतलब एक सीड से चल के सीड, सीड के बाद जब उसके लीफ आती है तो लीफ में चला जाता है, लीफ के बाद जो स्टेम बनता है स्टेम में चला जाता है, मतलब पूरा सिस्टमेटिक ग्रोथ करता है। तो ये सभी statement about the fungus is correct. तो करेक्ट आंसर क्या होता है आपका ई। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हम बात करेंगे, ये भी उसी टॉपिक पर रिलेटेड फंगस क्वेश्चन है गाइस कि in which of the following is true about statement about the endophytic ergot alkaloids. जो endophytic ग्रास और endophytic एक एल्गा सॉरी फंगस के बीच में एक एसोसिएशन बनता है जिसे हम बोलते हैं endophytic Ergot, और उसके रिजल्ट में बोल कुछ अल्कलॉइड सिक्रीट करता है उस ग्रास में जिसे हम बोलते हैं fescue grass. तो उन Ergot alkaloid के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं कि जैसे कि एक एसोसिएशन बना था, एक फंगस ने ग्रास के अंदर अटैक किया, अटैक करने का मतलब वो उसके अंदर इंसर्ट हो गया और उसके अंदर उसने पूरे प्लांट के अंदर पूरे ग्रास की बॉडी में अपना नेटवर्क बना लिया और उस नेटवर्क के दौरान उसने बहुत सारे अल्कलॉइड का सिक्रीशन किया वहाँ पे, जिन्हें हम बोलते हैं गाइस Ergot alkaloids. अब ये अल्कलॉइड जब उस ग्रास के अंदर, उस प्लांट के अंदर बन गए तो उस प्लांट को किस तरीके से फ़ायदा हुआ, क्योंकि हम ऑलरेडी पहले आपको बता चुके हैं कि this association between the fungus and the grass is symbiosis. तो symbiosis already known you that कि एक ऐसा एसोसिएशन होता है जिसमें दोनों पार्टीज़ को फ़ायदा होता है। तो सिंपल सी बात है, जो फंगस है वो एक, एक क्लोरोफिलस प्लांट है। इसका सिंपल सा मीनिंग होता है किसी ग्रास या किसी भी फोटोसिंथेटिक प्लांट के अंदर रहने का कि उसे आराम से बना बनाया भोजन मिल जाएगा, फूड मटेरियल मिल जाएगा। अब जिस प्लांट के अंदर वो रह रहा है उस प्लांट को क्या फ़ायदा होने वाला है? तो प्लांट को फ़ायदा ये होगा क्योंकि जो फंगस है वो ड्यूरिंग देयर पैथोजेनेसिस कुछ ऐसे अल्कलॉइड का सिक्रीशन करेगा जिससे उस प्लांट को कोई दूसरा बाहरी जो एनिमल्स है, जो हर्बीवोरस एनिमल्स होते हैं जैसे गाय, भैंस या बकरी, उसे फीड नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके अंदर वो जो अल्कलॉइड्स हैं वो काफ़ी तीक्ष्ण, मतलब तीखे टाइप के हैं, मतलब वो उन्हें रिपेलेंट करेंगे। जैसे उसे कोई इंसेक्ट बाइट करेगा तो इंसेक्ट उस पर दोबारा अटैक नहीं करेगा क्योंकि वो अल्कलॉइड वेरी बहुत ज़्यादा पॉइजनस है। इसके अलावा मैमेलियन हर्बीवोर के लिए भी वो अटैक नहीं करेगा क्योंकि उसे भी वो रिपेलेंट करते हैं। वो डिटर्जेंट का मतलब होता है उन्हें भगाते हैं, उन्हें खाने में इंटरेस्ट कम होता है, उसे रिपेलेंट करना।
तो एक इंपॉर्टेंट बात ये कह रहा है कि रिड्यूस ड्रॉट रेजिस्टेंस, अगर वो पार्टिकुलर वो प्लांट सूख रहा है तो जो ड्रॉट का जो निगेटिव इम्पैक्ट उस प्लांट पे होने चाहिए थे उन इम्पैक्ट को वो अल्कलॉइड रोकते हैं, मतलब उसे सूखे के प्रभाव से उस प्लांट को बचाते हैं। और फोर्थ ऑप्शन में कह रहा है कि ergot alkaloids are derivatives of clavines, ergovaline and lysergic acid. तीसरा स्टेटमेंट में कहा कि जो Ergot alkaloids होते हैं गाइस वो तीन कैटेगरी के केमिकल्स होते हैं, क्लेवाइंस बोलते हैं, एक अर्गोवेलाइन होते हैं और एक लेसर्जिक एसिड होते हैं। इन तीन केमिकल्स के डेरिवेटिव्स होते हैं। ये बात गाइस बिल्कुल ही करेक्ट है। और ये मैमेलियन हर्बीवोर डिटर्जेंट भी होते हैं इस तरीके से, और ये ड्राउट रेजिस्टेंस को रिड्यूस करते हैं, और ये इंसेक्ट डिटर्जेंट भी होते हैं गाइस। तो करेक्ट आंसर आपका होता है ए। अब क्वेश्चन नंबर 15 में हम बात करते हैं, फिर से क्वेश्चन आया, देखिए guys, fescue toxicosis characterised by. Simple सी बात अब ऑलरेडी आप लोग जान चुके होंगे कि fescue toxicosis characterised in the herbivorous animal. Guys इस क्वेश्चन नंबर हम, अ, 15 में ये बात कर रहे हैं, क्वेश्चन है कि fescue toxicosis characterised by characterised in the herbivorous animals as. देखिए सिंपल सी बात है गाइस, यहाँ पे हम बात ये करना चाह रहे हैं fescue टॉक्सिकोसिस जो बीमारी है, जो डिजीज है, वो किसमें हुई है, ग्रास में। और अब इस इन्फेक्टेड ग्रास को कोई हमारा हर्बीवोरस एनिमल जैसे गाय, भैंस, बकरी या सीप या गोट जो है उसे खा लेती है, फीड कर लेती है। अब ये जो मटेरियल था, जो अल्कलॉइड थे, जो पॉइजनस केमिकल थे, वो एंट्री कर गए हर्बीवोरस एनिमल के अंदर। अब वो हर्बीवोरस एनिमल पे उन टॉक्स अल्कलॉइड का क्या इम्पैक्ट, क्या असर होगा, वो हमें किस फॉर्म में उस एनिमल में फीचर दिखेंगे। पहला ए गैलेक्टीसिया, मतलब उसमें मिल्क की जो क्षमता है वो पूरी तरीके से मिल्क का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा। प्रोलॉन्ग गेस्टेशन, उसका जो गेस्टेशन पीरियड है माना कि 9 मंथ है या फिर 10 मंथ है या फिर, अम, 1.5 मंथ है, तो वो आगे या पीछे हो जाएगी। असल मोस्टली क्या है प्रोलॉन्ग, उसका गेस्टेशन पीरियड बढ़ जाएगा, मतलब 12 महीने में उसे एक बार रिप्रोडक्शन करना है, सॉरी चाइल्ड फॉर्मेशन करना था, मगर वो कर पाएगा 15 महीने में। तीसरा है डिस्टोसिया। डिस्टोसिया एक अनदर डिजीज होती है जिसमें उसके स्वेलिंग्स आ जाती है कुछ पार्ट पे। फोकल डिससिमेट्री का मतलब होता है कि उसकी जो चाइल्ड बर्थ है वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगी। तो इस तरीके के सिम्टम्स जो हैं ये बिल्कुल अपीयर होंगे। देखिए fescue टॉक्सिकोसिस हो तो प्लांट पे रही, उस ग्रास में हो रही, मगर उसके सिम्टम्स अगर उस, उस ग्रास को कोई पार्टिकुलर हर्बीवोरस एनिमल जब फीड कर जाएगा तो वो टॉक्सिक जो पॉइजनस हैं, जो अल्कलॉइड्स हैं, वो एंट्री कर जाएंगे हर्बीवोरस एनिमल की बॉडी में। अब हर्बीवोरस एनिमल में क्या इम्पैक्ट, क्या उसके फीचर दिखाई देंगे, जैसे कि हम कोई पॉइजनस मटेरियल खा लें, कोई ऐसा प्लांट की फी-, हम फीडिंग कर लें, ऐसे कोई हम वेजिटेबल्स खा लें जिसमें ऑलरेडी डिजीज़ थी, तो वेजिटेबल तो ख़राब ही हो गई। अब उस सड़ी वेजिटेबल को हमने खा लिया या जो डिजीज वेजिटेबल थी हमने खा ली, अब उस ह्यूमन बॉडी पे जिसने उस वेजिटेबल को फीड किया उसकी बॉडी में कौन से सिम्टम्स अपीयर होंगे, सेम वही कंडीशन यहाँ पे है कि fescue टॉक्सिकोसिस जो है वो डिजीज़ तो ग्रास में हुई है, अब उस ग्रास को हर्बीवोरस एनिमल फीड कर लेगा तो उसमें कौन से फीचर अपीयर होंगे कि उसकी मिल्क फॉर्मेशन बनाने की क्षमता जो है कम हो जाएगी, जिसे हम बोलते हैं एगैलेक्टेसिया। उसका जो गेस्टेशन पीरियड है वो चेंज हो जाएगा, बहुत लंबा हो जाएगा। डिस्टोसिया, वो पूरी उसके जो, अ, चाइल्ड बर्थ होगी उसमें जो पूरा टाइम पूरा हो जाएगा, मगर उसका जो ऑफ स्प्रिंग्स होगा, उसका जो बच्चा होगा वो पूरी तरीके से इमेच्योर होगा, डेवलप होगा, उसमें कैपेबिलिटी नहीं होगी वो सीधा खड़ा हो जाए। और फॉइल डिससिमेट्री, उसके अंदर जो मेम्ब्रेन्स होती हैं उनका पूरी तरीके से डेवलपमेंट नहीं होता, वो मेम्ब्रेन्स उस पार्टिकुलर एनिमल को जो फ्यूटस है उसे कवर किए रहेंगी, तो उसका मतलब क्या होगा, उसकी जो चाइल्ड बर्थ है वो काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगी गाइस। इस तरीके के सिम्टम्स अपीयर होंगे। क्वेश्चन नंबर 16 में हम बात करते हैं which ergot alkaloid is water soluble. Guys बहुत ही सिंपल क्वेश्चन और वन लाइन क्वेश्चन कि कौन सा Ergot alkaloid जो होता है वो वाटर सॉल्युबल होता है। तो सिंपल सा आंसर गाइस इसका डी, अर्गोमेट्राइन, जो कि आपका यूट्राइन कंट्रक्शन चाइल्ड बर्थ में मदद करता है, वो जो Ergot alkaloid है वो वाटर सॉल्युबल होता है, जिसे हम बोलते हैं अर्गोमेट्राइन। क्वेश्चन नंबर 17 की हम बात करें तो इसमें in which the following ergot alkaloid is pharmaceutically active है एक्सेप्ट, मतलब इसमें सिंपल सी बात बोला कि कौन से जो Ergot alkaloid का लिस्ट है हमारे पास 4 अल्कलॉइड दिए हैं, वो सभी फार्मास्यूटिकल एक्टिव हैं, बस उसमें से एक ऐसा अल्कलॉइड जो फार्मास्यूटिकल में काम नहीं आता है, वो कौन सा अल्कलॉइड है वो आपका है अर्गोमेट्रीनाइन। देखिए अर्गोमेट्राइन नहीं, अर्गोमेट्रीनाइन, ये जो है फार्मास्यूटिकली एक्टिव नहीं बल्कि एर्गोमेट्राइन, ERGOTAMINE बच्चा बहुत अच्छा है, अर्गोसाइन भी बहुत एक्टिव है और अर्गोक्रिस्टाइन भी एक्टिव है, but ergometrine is not pharmaceutically active. Correct answer आपका ए। क्वेश्चन नंबर 18 में हम बात करते हैं कि ergot alkaloid act on which of the following receptor types, किस टाइप के रिसेप्टर्स पे Ergot alkaloid जो है एक्ट करते हैं गाइज, तो इसका करेक्ट आंसर होता है डी, मतलब सेरोटोनिन और अल्फा एड्रेनर्जिक जो अल्कलॉइड रिसेप्टर्स होते हैं उन पे Ergot alkaloid एक्ट करते हैं। करने कहने का मतलब है कि उन रिसेप्टर से ही बहुत ईजिली बाइंड हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 में हम बात करते हैं which are the following ergot alkaloid with most prominent effects at dopamine receptor sites, कि कौन सा Ergot alkaloid जो है वो डोपामाइन रिसेप्टर को बहुत ईजिली मतलब कैप्चर कर लेगा, उससे बाइंड कर जाएगा। तो गाइस इसका करेक्ट आंसर है आपका ब्रोमोक्रिप्टाइन। क्वेश्चन नंबर 20 में हम बात करते हैं which are the following is an amine alkaloid. देखिए इससे पहले भी हमने इस तरह के क्वेश्चन आपको कराया कि दो टाइप के अल्कलॉइड्स होते हैं Ergot में, एक अमाइनो एसिड अल्कलॉइड और दूसरे होते हैं एमीन अल्कलॉइड। तो इसमें आपसे पूछा गया इन चार अल्कलॉइड में कौन सा एमीन अल्कलॉइड्स है, तो क्वेश्चन नंबर 20 में जो करेक्ट आंसर है वो है अर्गोनोवाइन। सिंपल ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अर्गोनोवाइन ये एक एमीन अल्कलॉइड्स है, नॉट अमाइनो एसिड। बाकी जो तीन है वो अमाइनो एसिड डेरिवेटिव्स होते हैं। इसके बाद इसका अपोजिट क्वेश्चन है इसमें कि in which are the following is an amino acid alkaloids. तो अमीनो एसिड अल्कलॉइड जो है गाइस वो है आपका अर्गोवैलाइन, ये ध्यान रखना है। देखिए वैलिन एक अमाइनो एसिड होता है, इसे ध्यान रख लें इसे, और इससे ड्राइव होता है आपका अर्गोवैलाइन। तो अर्गोवैलाइन जो है वो एक अमाइनो एसिड अल्कलॉइड्स है और जो अर्गोनोवाइन है वो एक एमीन अल्कलॉइड्स है। और यहाँ पे लर्गो ट्रायल भी एमीन है और एलएसडी भी एमीन है। केवल अर्गोवैलाइन या ergovaline is a amino acid alkaloids. Question number 22 में हम बात करते हैं very high selectivity for the pituitary dopamine receptor, मतलब कौन सा जो Ergot alkaloids है वो बहुत ज़्यादा सिलेक्टिविटी रखता है पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाले जो डोपामाइन होते हैं उनके रिसेप्टर से बहुत ईजिली बहुत ही सिलेक्टिवली बाइंड कर जाएगा, तो वो अल्कलॉइड्स होता है गाइस यहाँ पे ब्रोमोक्रिप्टाइन और परगोलाइड दोनों बहुत ही सिलेक्टिवली मतलब हाईली मतलब कहना चाहिए एफिनिटी रखेंगे किससे, पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाले डोपामाइन केमिकल के जो रिसेप्टर्स होते हैं उसकी जगह ले लेंगे, मतलब डोपामाइन के एंटागोनिस्टिक काम कर सकते हैं। ये हम कह सकते हैं कि इसमें से कौन-कौन से जो अल्कलाइड्स हैं जो Ergot लेवल के हैं और वो डोपामाइन के एंटागोनिस्टिक हैं, तो इसमें सीधा सा आंसर है ब्रोमोक्रिप्टाइन और pergolide. Last question of this section guys, एक सिंपल सा बात है कि कुछ अल्कलाइड के नाम दिए जो आपके Ergot alkaloids हैं और उनके कुछ मार्केटिंग नेम है, और ये बिल्कुल जैसे अरेंज लिखा हुआ है उसी के अकॉर्डिंग ये करेक्ट है। जैसे सनसेट जो नाम है वो मिथाइल सजाइड का नाम है, और पार्लोडेल नाम है ब्रोमोक्रिप्टाइन का, इमिट्रेक्स नाम है सुमाट्रिप्टान का, और परमैक्स नाम है परगोलाइड का। Thank you very much guys, please like share and subscribe to my YouTube channel. Thank you very much.